Welcome everyone, reflective mind में आप सभी का स्वागत है। प्रीवियस वीडियो में हमने इंडिया के फिजिकल फीचर के इंट्रोडक्शन को और फिजियोग्राफिक डिवीजन में हिमालय को हमने इन डिटेल में किया था। अभी तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है, आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो के लिंक है, आप उसे चेक करें। आज फिजियोग्राफिक डिवीजन में हम दूसरे फिजियोग्राफिक डिवीजन की ओर बढ़ रहे हैं जिसका नाम है ग्रेट इंडियन प्लेन्स और नॉर्दर्न प्लेन्स। अगर आप इंडिया के रिलीफ फीचर के मैप को अगर आप ध्यान से देखें बच्चे, तो नॉर्थ के ग्रेटर हिमालय और हिमालय और साउथ के पेनिनसुलर प्लेटू के बीच में हमें नॉर्दर्न प्लेन्स या ग्रेट इंडियन प्लेन्स या मेजर रिवर के द्वारा बनने के कारण हम कई बार उसे इंडो ब्रह्मपुत्रा या, या गंगा ब्रह्मपुत्रा का प्लेन भी हम उसे कई बार कहते हैं। लेकिन जब हमने प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी को अपने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, तो हमने उसमें क्या बताया था कि पेनिनसुलर प्लेटू पेंगिया के गोंडवाना लैंड से टूटकर बना है और उसके नॉर्दर्न डायरेक्शन में मूव करने के कारण यूरेशियन प्लेट से कॉलिजन होने के कारण हिमालयन माउंटेन का फॉर्मेशन हो रहा है। लेकिन हिमालयन माउंटेन और पेनिनसुलर प्लेटू के जो बीच का भाग था वो किसी कारण से बैलेंस स्टैब्लिश करते हुए बीच में धंस गया और उसी वैली लाइक शेप में हिमालय से आने वाले रिवर ने और पेनिनसुलर प्लेटू से आने वाले रिवर्स ने धीरे धीरे करके अपने सेडिमेंट्स का सेडिमेंटेशन करना या वहाँ पे एलुवियल मटेरियल्स को धीरे धीरे करके वहाँ पे जमा करना शुरू किया और उसी लंबे समय तक जमा होते रहने के कारण या एक प्रोलॉन्ग्ड डेपोजिशन के कारण जिस प्रकार का प्लेन बना या जिस रिवर के द्वारा वो प्लेन बनाया गया उसे हम गंगा ब्रह्मपुत्रा का प्लेन और नॉर्दर्न प्लेन और इंडो गैंगेटिक प्लेन भी कहते हैं। आप इस इमेज को देखिए तो इसमें हमने क्या बताया हुआ है कि अगर आप नॉर्थ से साउथ के इसमें मैप्स को देखें, अगर आप नॉर्थ से साउथ को देखें तो नॉर्थ में हिमालय और साउथ में हमें पेनिनसुलर प्लेटू दिख रहा है और उसी के बीच में हमें इंडो गैंगेटिक प्लेन का ये स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है। अगर आप नॉर्दर्न प्लेन को अगर आप ध्यान से देखें बच्चे, तो नॉर्दर्न प्लेन का आपको शेप या नॉर्दर्न प्लेन का नक्शा आपको कुछ यूं दिखेगा। अगर उसके फिजिकल फीचर की बात करें या उसके फिजिकल प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो अगर आप ध्यान से इस मैप को या इस इमेज को अगर देख सक रहे हैं तो देखिए ये हमें ब्रह्मपुत्रा का प्लेन या आसाम का प्लेन दिख रहा है, यहाँ पे बिहार का, यहाँ पे ईस्टर्न यूपी का, ये बांग्लादेश का एरिया आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये पूरा बंगाल का प्लेन दिख रहा है यहाँ पे, है ना, ये आपको राजस्थान का पूरा एरिया दिख रहा है, यहाँ पे पंजाब, हरियाणा, दिल्ली की बात करें, राजस्थान के कुछ भाग की बात करें, मध्य प्रदेश के थोड़े से नॉर्थ वाले भाग की बात करें, तो ये हमारा पूरा नॉर्दर्न प्लेन के एरिया में क्या होता है, कवर होता है, जिसमें जो मेजर रिवर्स की बात करें, गंगा, इंडस, ब्रह्मपुत्र। अभी सबको डिटेल में करेंगे कि इन सभी रिवर्स के द्वारा नॉर्दर्न प्लेन्स के किन अलग-अलग पार्ट्स में एक बहुत बड़े पैमाने पे प्लेन का क्या किया जा रहा है, फॉर्मेशन किया जा रहा है। अब डिस्कशन को यहाँ पे NCERT के लाइन से शुरू करते हैं।
The northern plain का मतलब क्या होता है? The northern plain has been formed by the interplay of the three major river system. तो अगर यहाँ पे सवाल पूछ लिया जाए कि नॉर्दर्न प्लेन का फॉर्मेशन किन तीन मेजर रिवर सिस्टम के द्वारा हुआ है, first one is Indus, then Ganga and the Brahmaputra along with their tributaries. अब यहाँ पे एक टर्म आ रहा है ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज का मतलब क्या होता है कि जब रिवर किसी एरिया से होके फ्लो करती है, देखिए बच्चे रिवर के बारे में दो चीज़ याद रखिएगा, ड्रेनेज में हम लोग इन डिटेल करेंगे। एक होता है रिवर का ओरिजिन या सोर्स और एक होता है उसका माउथ। जहाँ से रिवर निकलती है उसे कहते हैं ओरिजिन, और जहाँ पे वो गिरती है किसी समुंदर में, सी में, ओशन में या लेक में, उसे उसका माउथ कहते हैं। तो जब रिवर किसी माउंटेन वाले एरिया से या ग्लेशियर वाले एरिया से निकलती है तो रास्ते में बहुत छोटे-छोटे स्ट्रीम, बहुत छोटी-छोटी नदियाँ उस मेजर रिवर को, उस बड़ी रिवर को क्या करती है, ज्वाइन करती है। तो उन छोटे-छोटे स्मॉल रिवर्स को ही हम क्या कहते हैं, ट्रिब्यूटरी कहते हैं। तो यहाँ पे नॉर्दर्न प्लेन का formation three major big river से हुआ है, इंडस, गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा। आप इसे इस इमेज के द्वारा समझिए। इस इमेज में देखिए बच्चे, इस इमेज में हमने यहाँ पे पूरा एक नॉर्दर्न प्लेन्स का हमने यहाँ पे पूरा एक इमेज दिखाया हुआ है, और यहीं पे हमने तीन चीजें और भी लिखी हुई। एक लिखा हुआ east, then central, then west. तो नॉर्दर्न प्लेन का जो बिल्कुल वेस्टर्न मोस्ट पार्ट है उसे कौन सा प्लेन कहते हैं, इंडस प्लेन। इंडस प्लेन क्यों कहते हैं? क्योंकि इंडस एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है। तो उस नॉर्दर्न प्लेन के वेस्टर्न मोस्ट पार्ट का फॉर्मेशन इंडस और उनकी ट्रिब्यूटरीज के द्वारा हुआ है। नॉर्दर्न प्लेन का जो सेंट्रल पार्ट है जिसे हम लोग कौन सा प्लेन कहते हैं, गंगा प्लेन कहते हैं। और नॉर्दर्न प्लेन का बिल्कुल जो ईस्टर्न वाला पार्ट है जो मेनली असम के एरिया में ज़्यादातर पड़ता है, नॉर्थ ईस्ट के कुछ एक आध स्टेट्स में भी है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रह्मपुत्रा प्लेन कहते हैं। अब देखिए आगे, this plain is formed of alluvial soil. अब अलूवियल का मतलब क्या होता है? जब रिवर फ्लो करती है तो रिवर के साथ बहुत छोटे-छोटे कंकड़ पत्थर, सैंड, सिल्ट, पेबल्स, छोटे-छोटे पत्थर होते हैं। जब वो एक जगह पे धीरे-धीरे करके डिपॉजिट होने लगते हैं, जमा होने लगते हैं, तो हम उसे ही क्या कहते हैं, एलुवियल सॉइल, या उसे ही क्या कहते हैं, अलूवियम कहते हैं। The deposition of alluvial in a vast basin laying at the foothills of the Himalaya over millions of years. ये क्या बता रहे हैं कि हिमालय के फुटहिल्स के अलॉन्ग, फुटहिल का मतलब क्या होता है कि हिमालय का, हिमालय माउंटेन जहाँ पे खत्म होता है उसी के लग, उसी से लगा हुआ एक जो वास्ट प्लेन एरिया होता है, हम उसी को अलोंग फुटहिल्स के अलोंग उसको डेवलप होते हुए जनरली देखते हैं। तो उसी हिमालय के फुटहिल्स के सारे बहुत लंबे समय काल में एलुवियल के डेपोजिशन के कारण नॉर्दर्न प्लेन्स का या ग्रेट इंडियन प्लेन्स का निर्माण हुआ। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये ग्रेट इंडियन प्लेन का एक्सटेंड कितना है, ये कितने बड़े एरिया में फैला हुआ है, इसका विदित क्या है, इसका लेंथ क्या है, इसको देखिए ध्यान से। It spreads over an area of 7 lakh square kilometer, the plain being about 2400 kilometer long. अगर हिमालय का फिजियोग्राफिक डिवीजन याद है बच्चे, तो हमने बताया भी था कि हिमालय का भी अगर लेंथ देखें तो ऑलमोस्ट 2400 किलोमीटर बताया गया। तो, तो हिमालय के साथ ही साथ उसके सदर्न पार्ट में हमें नॉर्दर्न प्लेन का एक्सटेंशन जनरली दिखता है। The plain being about 2400 kilometre long and 240 to 320 kilometre broad. तो 240 से 320 किलोमीटर चौड़ा है और लगभग 2400 किलोमीटर की लंबाई में इसका एक्सटेंशन दिखता है। Is a densely populated physiographic division. आपको पता है बच्चे, माउंटेन की बात करें, प्लेटू, प्लेन, वैली, इसमें जो सबसे फेवरेबल कंडीशन हमें सेटल डाउन होने के लिए प्रोवाइड कराता है वो प्लेन एरिया प्रोवाइड कराता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत प्रकार की फैसिलिटीज़ होती है, वाटर की फैसिलिटी होती है, ट्रांसपोर्ट, ट्रेड, मूवमेंट की। इसीलिए जो प्लेन एरिया है या ग्रेट प्लेन या नॉर्दर्न प्लेन्स का एरिया है वो सबसे ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड फिजियोग्राफिक डिवीजन माना जाता है। अगर आपसे ये सवाल कभी पूछ ले कि किस फिजियोग्राफिक डिवीजन में सबसे ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड पीपल का क्राउडिंग पाया जाता है, आंसर क्या होगा? प्लेन एरिया में। With a rich soil cover combined with adequate water supply and favourable climate, it is agriculturally a very productive part of India. तो यहाँ पे देखिए क्या बताया गया बच्चे कि जो प्लेन एरिया है वो सबसे ज़्यादा फर्टाइल होता है, वो पॉपुलेशन को सेटल डाउन करने के लिए सबसे बेहतर कंडीशन प्रोवाइड कराता है, क्लाइमेट वहाँ की अच्छी होती है, है ना। तो इसीलिए वहाँ पे सबसे ज़्यादा लोगों का हमें जनरली क्या देखा जाता है, वहाँ पे हैबिटेट देखा जाता है वहाँ पे। डिस्कशन में आगे बढ़ते हुए, the rivers coming from northern mountains are involve in depositional work in the lower course due to gentle slope. The velocity of the river decreases which results in the formation of riverine islands. अब समझिए बच्चे यहाँ पे क्या बताया, रिवर माउंटेनियस एरिया से निकल रही है, लेकिन जैसे वो माउंटेनियस एरिया को क्रॉस करते हुए धीरे धीरे करके माउंटेन को पीछे छोड़ते हुए प्लेन एरिया में आती है, वैसे उसकी स्पीड, उसकी वेलोसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। जैसे ही वेलोसिटी कम होगी, उसकी जो लोड केयरिंग जो कैपेसिटी होती है, जो भार को वहन करने की क्षमता होती है, वो धीरे धीरे करके कम होने लगती है। क्यों? क्योंकि जब स्पीड ज़्यादा होती है तो वो ट्रांसपोर्ट भी इजीली कर सकती है, लेकिन जैसे जैसे स्पीड कम होती जाती है किसी भी स्ट्रीम की या फ्लूइड की, वैसे वैसे वहाँ पे उसका ट्रांसपोर्टेशन कैपेसिटी भी कम होता जाता है और वो धीरे धीरे करके अपने एलुवियल को, अपने अपने साथ बहा कर लाए जाने वाले सैंड, सिल्ट, क्ले, पत्थर, बोल्डर्स को वो धीरे धीरे करके जमा करना शुरू करती है। आप लोग जलपाईगुड़ी, अलीपुरद्वार, नॉर्थ बंगाल के एरिया में बहुत सारे रिवर्स के बेड में आप लोग कभी घूमने के लिए जाते हैं बच्चे, तो आप लोग देखेंगे कि रिवर्स के सहारे या बेड के सहारे बहुत बड़े बड़े पत्थर आपको जमा होते हुए दिखते हैं। क्यों दिखते हैं? क्योंकि माउंटेन में रिवर की स्पीड जितनी ज़्यादा होती है, प्लेन एरिया में आने के बाद उसकी स्पीड कम हो जाती है और स्पीड कम होने के कारण धीरे धीरे करके वो अपने एलोवियल को डिपॉजिट करना शुरू करते हैं और उसी लंबे एलुवियल डिपोजिशन के कारण फुट हिल्स के सहारे बहुत बड़े बड़े हमें आइलैंड्स या द्वीप भी हमें देखने के लिए मिलते हैं। अब आप इसे इससे समझिए। देखिए बच्चे, हमने इसमें इसमें बहुत सारे आपको जिसमें दिख रहे हैं येलो कलर से और ब्लू कलर से आपको ये रिवर दिख रहे हैं और इसी के बीच में एक ग्रीन कलर का आपको ये लैंड दिख रहा है। तो इस लैंड का नाम पता है क्या? तो आप लोगों ने चूंकि जूनियर क्लासेस में पढ़े थे बच्चे कि एक ऐसा पीस ऑफ लैंड जो चारों ओर अपने वाटर बॉडी से घिरा हुआ होता है, हम उसे ही क्या कहते हैं? आइलैंड कहते हैं। तो ये आइलैंड कहाँ पे पाया जाता है? ब्रह्मपुत्रा रिवर के अलोंग असम में, और उसी का नाम क्या है? माजुली आइलैंड। क्या नाम है? माजुली आइलैंड। और ये माजुली आइलैंड किस रिवर के द्वारा बना है? रिवर ब्रह्मपुत्रा, है ना। किस रिवर के द्वारा बना है? रिवर ब्रह्मपुत्रा। और माजुली आइलैंड के बारे में सबसे बड़ी बात याद रखनी है बच्चे कि माजुली आइलैंड वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिवरीन आइलैंड। रिवरीन आइलैंड का मतलब क्या है कि एक ऐसा आइलैंड जिसका फॉर्मेशन, जिसका निर्माण किसके द्वारा हुआ है? रिवर के द्वारा हुआ है, नदी के द्वारा हुआ है। वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइलैंड की बात करें तो ग्रीनलैंड है, लेकिन वो रिवरीन आइलैंड नहीं है, वो चारों ओर समुद्र से घिरा हुआ है, ओशन से घिरा हुआ है। लेकिन वर्ल्ड के सबसे बड़े रिवरीन आइलैंड की बात करें तो आंसर क्या होगा? ब्रह्मपुत्रा। तो इस फैक्ट को आप याद रखेंगे। डिस्कशन में आगे बढ़ें, जो बातें हमने थोड़ी देर पहले इमेज में बताई, देखिए वही बातें बताई हुई है कि do you know Majuli in the Brahmaputra river is the largest inhabited riverine island. Inhabited का मतलब क्या होता है कि उसका जो बहुत बड़ा भाग है, उसका बहुत बड़ा भाग है उसमें लोग बसे हुए नहीं हैं, क्योंकि वहाँ पे बाढ़ वगैरह का खतरा बहुत ज़्यादा आता रहता है। वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिवरीन आइलैंड देखा जाए। आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, the rivers in their lower course split. Split का मतलब क्या होता है? टूट जाना, बट जाना। Split into numerous channels due to deposition of silt. These channels are known as distributaries. अब देखिए बच्चे, अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने एक टर्म यूज किया जिसका नाम हमने बताया था ट्रिब्यूटरी, लेकिन अब यहाँ पे एक और टर्म आ रहा है डिस्ट्रीब्यूटरी। तो ट्रिब्यूट करने का मतलब क्या होता है? जुड़ना कहीं पे, और डिस्ट्रीब्यूट करने का मतलब क्या होता है कि एक ही चीज से धीरे धीरे करके चीजें जब अलग होना शुरू होती है। अब, अब इस स्लाइड में देखिए हमने इसमें रिवर कोर्स को दिखाया है और रिवर कोर्स को हमने यहाँ पे तीन भागों में बांटा। जो यहाँ से रिवर निकलती है उसे बोलते हैं अपर कोर्स, उसके बाद रिवर का मिड कोर्स, और जब रिवर किसी समुंदर में या किसी ओशन में, सी में या किसी बड़े लेक में अपने वाटर को क्या करती है, डिस्चार्ज करती है, उसे बोलते हैं उसका लोअर कोर्स। जब एक बड़ी रिवर में कई छोटे-छोटे स्मॉल रिवर्स या छोटी नदियां जब एक बड़ी नदी में मिलती है तो हम उसे क्या कहते हैं, ट्रिब्यूटरीज कहते हैं। ये याद रखिएगा। डिस्ट्रीब्यूटरी का मतलब क्या होता है कि जब एक नदी में जब बहुत ज़्यादा पानी हो जाता है, वाटर का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो जाता है, और जब वो प्लेन एरिया से होके फ्लो कर रही है पहाड़ से निकलने के बाद, तो चूंकि वहाँ पे रिवर की वेलोसिटी बहुत कम हो जाती है, स्पीड कम हो जाती है। अब यहाँ पे स्पीड कम क्यों क्यों होती है बच्चे, यहाँ पे भी फिजिक्स है, याद रखेंगे कि जब स्लोप कम होता है, जब ग्रेडियंट कम होता है तो स्पीड भी कम हो जाएगी, और जैसे स्पीड कम होगी ट्रांसपोर्टेशन कम हो जाएगा, और जैसे ही ट्रांसपोर्टेशन कम होगा डेपोजिशन धीरे धीरे करके ज़्यादा होना शुरू होता है। तो जब डेपोजिशन होने लगता है एलोवियल का, सैंड का, सिल्ट का, क्ले का, तो रिवर अपने साथ एलोवियल को हर जगह जमा करते जाती और उस कारण से रिवर का पानी धीरे धीरे करके रुकने लगता है, और उस कारण से एक ही रिवर कई छोटे-छोटे चैनल में फर्दर डिस्ट्रीब्यूट होना, डिवाइड होना, बटना वो शुरू कर जाती है। इसे ही हम क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं। तो यहाँ पे कई बार क्वेश्चन आता है कि ट्रिब्यूटरी में और डिस्ट्रीब्यूटरी में क्या फर्क है, तो आप इस अंतर को ध्यान रखेंगे। डिस्कशन में आगे बढ़ते हुए अब यहाँ पे नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में कुछ और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स को बताया जा रहा है। आप इन फीचर्स को ध्यान देके समझें और उसके अकॉर्डिंग आप लर्न करने की कोशिश करें। The northern plains is broadly divided into three sections. अभी थोड़ी देर पहले हमने क्या बताया कि जो नॉर्दर्न प्लेन है उसको हम लोग तीन मेजर कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं। वेस्टर्न पार्ट में हमने उसे इंडस प्लेन बोला। क्यों? क्यों? क्योंकि इंडस वहाँ पे मेजर रिवर्स और भी उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जैसे झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, करेंगे अभी थोड़ी देर में। उसके बाद जो सेंट्रल पार्ट जो है उसे गंगा प्लेन कहते हैं, जैसे गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरी लाइक यमुना, सोन, गंडक, गोमती, इनके द्वारा बनता है। और जो बिल्कुल ईस्टर्न पार्ट है जो मेनली असम और नॉर्थ ईस्ट के कुछ एक आध स्टेट्स में और उसका एक्सटेंशन देखा जाता है, हम उसे ब्रह्मपुत्रा प्लेन कहते हैं। The northern plains is broadly divided into three section. The western part of the northern plain is referred to the Punjab plain. क्यों? क्योंकि उसका बहुत बड़ा भाग पंजाब में पड़ता है और इसका फॉर्मेशन इंडस और इसकी ट्रिब्यूटरीज के द्वारा जनरली किया जाता है। और आपको पता होगा बच्चे, पंजाब पाकिस्तान में भी है और इंडिया में भी है, लेकिन जो वेस्टर्न पंजाब है वो कहाँ पे है? पाकिस्तान में। और जो ईस्टर्न पंजाब है वो कहाँ पे है? इंडिया में। The larger part of this plain lies in Pakistan. The Indus and its tributaries. अब यहाँ पे सवाल आ सकता है कि इंडस के किन किन ट्रिब्यूटरीज के द्वारा इंडस प्लेन या नॉर्दर्न प्लेन के वेस्टर्न पार्ट का निर्माण हुआ है। कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं? झेलम, चिनाब, रावी, Beas and the Sutlej originate in the Himalaya. This section of the plain is dominated by the Doab. तो यहाँ पे दोआब का मतलब क्या, पहले आप हिमालय के इस एक्सटेंशन वाले पार्ट को आप समझिए यहाँ पे। अब देखिए नॉर्दर्न प्लेन को, जैसा कि थोड़ी देर पहले मैंने स्लाइड दिखाया था और यही स्लाइड उससे भी मिलता जुलता है। वेस्टर्न पार्ट में हमने इसे क्या बोला, पंजाब प्लेन, सेंट्रल पार्ट में गंगा प्लेन, और बिल्कुल ईस्टर्न पार्ट में हमने इसे क्या बोला, ब्रह्मपुत्रा प्लेन। आगे देखें जो मेजर रिवर्स के बारे में जो बताया गया, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करूं बच्चे, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपको इंडस दिख रहा है, और इंडस के साथ ही यहाँ पे देखिए झेलम, चिनाब, रावी, व्यास जो सतलज की ही ट्रिब्यूटरी है। तो ये जो एरिया है इसी को हम लोग इंडस प्लेन कहते हैं। और इसमें आप देख सक रहे हैं बच्चे कि इंडिया में हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली का भी कुछ भाग हम इंडस प्लेन के एरिया में हम देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर आप इधर को देखें ये पूरा गंगा प्लेन का एरिया है, और अगर इसे आप देखें तो ये हमें ब्रह्मपुत्र प्लेन का दिखता है। लेकिन इसी के साथ यहाँ पे एक शब्द बार-बार आ रहा है, यहाँ पे दोआब। दोआब का मतलब यहाँ पे क्या है, दोआब को आप इससे समझिए। दोआब का मतलब, दोआब का मतलब है दो, दो मतलब होता है टू, और आब मने होता है क्या दिया गया आपका मतलब, देखिए यहाँ पे आपका मतलब यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, Doab is a made of two words, do means two and aab means water. Similarly Punjab is also made of two words, panj means five and aab means water. तो आब का मतलब यहाँ पे क्या, वाटर। तो दो आब माने क्या हुआ कि दो नदी के बीच का जो लैंड है या दो नदियों के बीच का जो लैंड है हम उसे ही क्या कहते हैं, दोआब। तो कभी आपसे अगर पूछ लिया जाए बच्चे कि दोआब का मतलब क्या है, the land area between two major rivers termed as Doab. Punjab नाम क्यों पड़ा, क्योंकि पंच मने है फाइव और आब मने है वहां पे पानी, है ना। तो पांच नदियों के बीच का जो लैंड है हम उसे ही क्या कहते हैं, पंजाब कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं ग्रेट प्लेन्स के बारे में, नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में, आप इसे जरूर ध्यान रखेंगे। अब जब हमने फिजियोग्राफिक डिवीजन को शुरू किया था तो हमने उसमें क्या बताया था, याद करिए, mountain, plateau, plain, coastal plain, उसके बाद Thar desert, Andaman Nicobar islands, Lakshadweep islands. लेकिन उसमें हमने एक चीज़ें और भी बताई थी कि माउंटेन का एरिया ज़्यादा उबड़ खाबड़ का एरिया होता है, अंडुलेटिंग एरिया ज़्यादा होता है, और प्लेन एरिया में ज़्यादा अंडुलेटिंग, ज़्यादा ऊंच नीच नहीं देखा है तो वो ऑलमोस्ट फ्लैट लैंड होता है। लेकिन नॉर्दर्न प्लेन में भी फ्लैट लैंड है, लेकिन इसमें भी हमें बड़े पैमाने पे रिलीफ में वेरिएशन देखने के लिए मिलता है, और उन्हीं वेरिएशंस को अभी हम लोग आगे वाले लाइन से डिटेल में क्लियर करेंगे। यहाँ पे The Ganga plain extends between Ghaggar and Teesta river. जैसा कि हमने क्या बताया कि गंगा प्लेन के एक्सटेंशन घग्गर और तिस्ता के बीच में है, और तिस्ता से ईस्ट का जो पूरा प्लेन है हम उसे कौन सा प्लेन कहते हैं? ब्रह्मपुत्रा प्लेन कहते हैं। इन सब के बारे में और डिटेल में आपके कंसेप्ट ड्रेनेज वाले चैप्टर में ज़्यादा क्लियर होंगे यहाँ पे। तो it is spread over the states of North India, Haryana, Delhi, UP, Bihar, partly Jharkhand and West Bengal. To its east, particularly in Assam, lies the Brahmaputra plain, जो मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया। अब डिस्कशन में अगर आगे बढ़ें तो अब यहाँ पे आगे वाले डिस्कशन के पॉइंट, जैसा कि थोड़ी देर पहले हमने बताया, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस फीचर को आप ध्यान से समझिए। The northern plains are generally described as flat land. हम उसे फ्लैट लैंड के फॉर्म में ज़्यादा डिस्क्राइब करते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत बड़े पैमाने पे हमें रिलीफ वेरिएशन देखने के लिए मिलता है, with no variation in its relief. But it is not true, but ये सही नहीं है पूर्णतः। These vast plains also have diverse relief feature. अब नॉर्दर्न प्लेन में भी बहुत डाइवर्स रिलीफ फीचर, उसके फ्लैटनेस में भी बहुत पैमाने पे एक, एक डाइवर्सिफिकेशन या उसमें भी डिफरेंसेस उसके फ्लैट लैंड के नेचर में हमें देखने के लिए मिलता है। आप इसे इस इमेज के द्वारा अच्छे से समझने की कोशिश करिए बच्चे। हमने यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फीचर को यहाँ पे लिस्ट आउट किया हुआ है, इसे आप पहले आप ध्यान से समझिए। अगर हम नॉर्थ से साउथ को देखें इंडिया के रिलीफ फीचर को, तो सबसे नॉर्थ में हमें क्या दिखता है? हिमालय दिखता है। और हिमालय के साउथ में और पेनिनसुलर प्लेटू के नॉर्थ में हमें नॉर्दर्न प्लेन्स का एक्सटेंशन वेस्ट टू ईस्ट की ओर इंडस से ब्रह्मपुत्र रिवर के बीच में दिखता है। लेकिन यहाँ पे चार मेजर आपको टर्मिनोलॉजी यहाँ पे दिख रहे होंगे। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा भाबर, देन तराई, देन भांगर और देन खादर। इन सब चीज़ों को पहले ध्यान से, आराम से, एकदम पेशेंस रखते हुए समझिए। जब रिवर माउंटेनियस एरिया से अचानक से प्लेन एरिया में नीचे उतरती है तो एक हम लोग Geography में टर्म यूज़ करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं स्लोप ब्रेक। स्लोप ब्रेक का मतलब क्या होता है कि जब स्लोप अचानक से कम हो जाता है तो रिवर की स्पीड माउंटेनियस एरिया में जितनी ज़्यादा होती है, प्लेन एरिया में बिल्कुल आने के बाद बहुत हद तक कम हो जाती है। और उस कारण से रिवर के साथ जो बड़े-बड़े जो पत्थर होते हैं, बोल्डर्स होते हैं, वो रिवर के वाटर के साथ बहुत ज़्यादा दूरी तक फ्लो नहीं कर पाते हैं और धीरे-धीरे करके फुटहिल्स के अलोंग वो डिपॉजिट होना, जो कोर्स एलुवियल होता है, जो बड़े-बड़े पत्थर होते हैं, आप लोग कभी हरिद्वार ऋषिकेश जाइए जहाँ पे हम लोग रिवर राफ्टिंग वगैरह बहुत ज़्यादा करते हैं, आप देखेंगे बच्चे वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े पत्थरों का हमें डिपोजिशन दिखता है।
उसी एरिया को हम क्या कहते हैं? भाबर। क्या कहते हैं? भाबर। भाबर वाले एरिया में चूंकि पत्थर बहुत बड़े-बड़े होते हैं और वो पत्थर आपस में एक दूसरे से बिल्कुल पास-पास नहीं होते, वो दूर-दूर होते हैं। तो जैसे ही इस भाबर वाले रीजन से होकर रिवर आगे की ओर बहती, आगे की ओर बहती है डिपॉजिट करने के बाद पत्थरों को, तो चूंकि बड़े-बड़े पत्थर दूर होते हैं, पास नहीं होते हैं, तो उसी गैप में रिवर अंदर की ओर क्या कर जाती है, घुस जाती है, वहां पे अंडरग्राउंड हो जाती है, आप कुछ यूं कहो। और अंडरग्राउंड होने के कारण ही जो भाबर का एरिया होता है वो ड्राई एरिया होता है। सरफेस में वहाँ पे रिवर नहीं बहती है, क्योंकि वहाँ पे गैप होने के कारण, जिससे हम लोग क्या बोलते हैं, पोरोसिटी। पोरोसिटी का मतलब क्या होता है, टाइनी होल्स होता है। तो पोरस नेचर के कारण भाबर रीजन में रिवर्स क्या होती है, अंडरग्राउंड हो जाती है। और जैसे ही भाबर रीजन से रिवर आगे की ओर फ्लो करती है, स्लोप थोड़ा और कम हो जाता है। तो पहले वो कोर्स मटेरियल को डिपॉजिट करती है, जब स्लोप और कम होता है तो धीरे-धीरे करके वो अपने फाइन मटेरियल्स को डिपॉजिट करना शुरू करती है और उसी फाइन मटेरियल से जो एक प्रकार का प्लेन बनता है भाबर के साउथ में, हम उसे ही क्या कहते हैं, तराई। क्या कहते हैं बच्चों उसे ही? तराई। तो तराई किससे बना है? तर से बना है। तो चूंकि यहाँ पे मटेरियल कोर्स नहीं है, फाइन है, और फाइन मटेरियल्स आपस में एक दूसरे के साथ सटे हुए होते हैं, और सटे हुए होने के कारण जो रिवर, जो रिवर भाबर रीजन में अंडरग्राउंड हो गई थी वो तराई वाले रीजन में आके सरफेस में आ जाती है या रीइमर्ज कर जाती है। दोबारा सरफेस में आने के कारण और फाइन मटेरियल के डेपोजिशन के कारण पूरा का पूरा एरिया में पानी फैल जाता है, इसलिए इसे तराई। तर का मतलब ही बहुत ज़्यादा पानी होता है। जलपाईगुड़ी में जो दुआर नाम आप देखते हैं बच्चे, दुआर तराई ही है। तराई का ही जो लोकल नेम दार्जिलिंग, जलपाईगुड़ी, कूच बिहार वगैरह के जिले में जो है उसे क्या बोलते हैं, दुआर कहते हैं। तो तराई क्या होता है, तो तराई में और भाबर में डिफरेंस भी कई बार पूछा जाता है। तो तराई क्या है, जो यहाँ पे फाइन मटेरियल्स का जो डेपोजिशन होता है, और यहाँ पे तराई का मतलब यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है। यहाँ पे जब इसी तराई से होकर रिवर जब और साउथ की ओर फ्लो करना शुरू करती है तो वो धीरे-धीरे करके अपने एलुवियल फाइन मटेरियल्स को और ज़्यादा वो क्या करती है, जमा करते जाती है, और उसी से क्या बनता है, भांगर। क्या बनता है उसी से? भांगर। और भांगर के और साउथ में जब वो और भी बिल्कुल महीन या फाइन मटेरियल्स को जमा करती है तो उसे क्या बोलते हैं, खादर। तो आपको भाबर से लेकर खादर तक में एक चीज क्या दिख रहा है कि भाबर में कोर्सनेस मटेरियल में ज्यादा है और खादर में फाइननेस ज्यादा। अब देखिए खादर का जो एरिया, अब ये देखिए ये पूरा रिवर वैली दिख रहा है बच्चे, रिवर यहां से आ रही है, लेकिन भाबर में कोर्स मटेरियल है, तराई में फाइन है, भांगर में और ज्यादा फाइन है और खादर में बिल्कुल फाइन है। लेकिन भांगर और खादर ये रिवर वैली वाले एरिया में ज़्यादा पड़ता है, भाबर वाला भी एरिया रिवर वैली में है, लेकिन भांगर और खादर में एक डिफरेंस क्या है कि भाबर कि जो भांगर होता है वो थोड़े से ऊंचाई वाले एरिया में होता है। देखिए ये वाला भाग आपको थोड़ा सा ऊंचा दिख रहा है बच्चे, और खादर थोड़ा सा लो लैंड वाले एरिया में होता है। अगर बेसिक डिफरेंस पूछें कि भांगर और खादर में बेसिक डिफरेंस क्या है, तो भांगर ओल्ड एलुवियल होता है, जो पुराने एलुवियल होता है, जब नदी ने पहले जमा किया है, अब रिवर का पानी किसी कारण से उस जगह पे नहीं पहुंच पा रहा है, क्योंकि जब धीरे धीरे करके एलुवियल को रिवर जमा करती है अपने दोनों बैंक्स के सहारे, तो वो वाला भाग धीरे धीरे करके डेपोजिशन के कारण उठता जाता है और इतना ज़्यादा उठ जाता है कि वो रिवर के पानी से बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ओल्ड एलुवियल का एरिया क्या कहलाता है? भांगर कहलाता है। और जो न्यू एलुवियल का एरिया वो क्या कहलाता है? खादर कहलाता है। तो भांबर, तराई, भांगर, खादर, ये हमने इस इमेज के द्वारा समझाने की कोशिश करी है। अभी हम इसके फीचर को थोड़ी देर में और डिटेल में करेंगे। अब अब अनदर स्लाइड में देखिए बच्चे, तो हमने नॉर्थ टू साउथ की ओर देखिए इसमें बताया हुआ भांबर, तराई, भांगर और खादर। आप देखिए भा-, भाबर में दिख रहा है आपको येलो कलर से कितने कोर्सनेस हैं, तराई में देखिए आपको ग्रीन कलर से दिख रहा है थोड़ा सा फाइन है, भांगर रेड कलर से आपको और ज़्यादा फाइन दिख रहा होगा, और फिर इस एरिया में आके ये एरिया हमें खादर का दिखता है। यहाँ पे डिस्कशन में वापस लौटते हुए आगे देखिए कौन सी बातें लिखी हुई है। The northern plains are generally described, these vast plains also have diverse relief features. According to the variation in the relief features, the northern plains can be divided into four regions. The rivers after descending, descent का मतलब क्या होता है बच्चे? नीचे की ओर उतरना। Descending from the mountainous deposit pebbles, यहाँ पे एक टर्म है बेटा पेबल्स। पेबल्स का मतलब क्या होता है? आप लोग कभी देखिएगा, कभी रिवर के, अ, अलोंग जाइए, कभी, अ, हरिद्वार, ऋषिकेश या कभी दार्जिलिंग वगैरह में भी जाते हैं, तो रिवर के किनारे हमें छोटे-छोटे गोल-गोल पत्थर दिखते हैं, स्मॉल राउंडेड जो स्टोन्स होता है, हम उसे Geography में क्या कहते हैं? पेबल्स कहते हैं। In a narrow belt of about 8 to 16 kilometre in width, laying parallel to the slopes of the Shivalik Himalaya. Shivalik Himalaya क्यों? क्योंकि जो सबसे आउटर मोस्ट हिमालय है, हमने बताया था फिजियोग्राफिक डिवीजन में, वीडियो को दोबारा चेक करा आई बटन से, तो वहां पे जो सबसे आउटर मोस्ट जो हिमालय होता है हम उसे शिवालिक हिमालय कहते हैं। और उस शिवालिक हिमालय के बाद ही प्लेन का एरिया या ग्रेट प्लेन्स का एरिया, नॉर्दर्न प्लेन्स का कुछ भी कहिए, वो शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे ये सवाल पूछा जा सकता है कि जो भाबर रीजन है वो हिमालय के किस रेंज के सहारे हमें ज़्यादा दिखता है या दिखता है? आंसर इज शिवालिक और outer Himalaya. It is known as Bhabar. अब भाबर के बारे में कुछ और फीचर को आप इस स्लाइड से समझिए। क्या लिखा हुआ है? Bhabar is a narrow belt 8 to 10 kilometre width which runs in the east west direction along the foot of the Himalayas from the river Indus to Teesta.
River which descend from the Himalayas deposit their load along foothills in the form of alluvial fans. Alluvial fan का मतलब क्या होता है बेटा कि जब एलोवियल होता है वो धीरे धीरे करके जमा होने लगता है तो वो पंखे के आकार के एक शेप ले लेता है। हम लोग कर पढ़ते हैं इसको हायर क्लासेस में इलेवन ट्वेल्व में, तो उसे क्या बोलते हैं, एलोवियल फेंस कहते हैं। These fens consisting of coarser sediments, sediments क्या होते हैं, कोर्स होते हैं, बड़े-बड़े होते हैं, have merge together to build up the piedmont plain और द भाबर। पीडमोंट प्लेन का मतलब क्या होता है कि ऐसा प्लेन जो माउंटेनियस एरिया के फीट वाले रीजन में होता है, हम उसी को पीडमोंट या पर्वतपदीय मैदान भी कई बार कहते हैं। द पोरोसिटी, पोरोसिटी का मतलब क्या होता है, टाइनी होल जिसके द्वारा रिवर अंडरग्राउंड हो जाती है भाबर रीजन में। The porosity of the pebbles studded rocks beds is very high and the result the most of the stream sink and flow underground. The Bhabar tract is not suitable for cultivation of crops. Only big trees with large roots thrive in this region. The Bhabar belt is comparatively narrow in the east and extensively extensive west and northwestern part में क्या होता है, ये ज्यादा दिखता है। अगर आगे देखें डिस्कशन में कौन सी बातें लिखी हुई वहां पे, भाबर के साउथ में देखिए कौन सा रीजन है। All the streams disappear, all the streams disappear in this Bhabar belt. South of this belt, the streams and rivers re-emerge and create a wet, swampy and marshy region known as Tarai. This was a thickly forested region full of wildlife. क्यों यहाँ पे? क्योंकि यहाँ पे फाइन डिपॉजिट है, रिवर्स दोबारा जो अंडरग्राउंड हो गई थी भाबर में, तराई में री-इमर्ज सरफेस पे हो जाती है। The forest have been cleared to create agricultural land and to settle migrants from Pakistan after partition. आपको पता होगा बच्चा, हम लोगों ने एट क्लास में पढ़ा था कि पार्टीशन के बाद बहुत बड़े पैमाने पे पाकिस्तान से इंडिया लोग आए, जिन्हें शरणार्थी या रिफ्यूजी कहे थे। और इसी तराई रीजन में जब पहले बहुत बड़े-बड़े जंगल हुआ करते थे, उन सभी जंगलों को काट कर वहां पे पाकिस्तान से आए हुए लोगों को बसाया गया यहाँ पे, है ना। लोकेट दुधवा, अब देखिए इसी में एक बड़ा फेमस नेशनल पार्क है, दुधवा नेशनल पार्क। अब आप इस फीचर को इस स्लाइड के द्वारा समझने की कोशिश करिए। यहाँ पे तराई, तो तराई के बारे में क्या बताया जा रहा है, 10 to 20 kilometre with marshy region of the south of the Bhabar. The Tarai is wider in the eastern parts of the Great Plains, especially in the Brahmaputra Valley due to heavy rain. अब देखिए बच्चे, यहाँ पे दो तीन चीजें यहाँ पे आ रही है, ठीक है। इस स्लाइड पे और आगे बढ़ने के पहले आप प्लीज इस इमेज को एक बार देखिए अच्छे से। सॉरी, इमेज हो गया, आप इस इमेज को देखिए बच्चे, इसमें हमने येलो कलर से भाबर को दिखाया है और रेड कलर से तराई को दिखाया है। अब वेस्टर्न वाले पार्ट में आपको येलो का जो प्लॉटिंग है वो ज़्यादा दिख रहा है और ईस्टर्न वाले पार्ट में आपको रेड का कलर या प्लॉटिंग आपको ज़्यादा दिख रहा है। हम लोग क्लाइमेट के चैप्टर में पढ़ेंगे, फिलहाल आप यहाँ पे ये समझ लीजिए कि जैसे जैसे हम इंटीरियर एरिया की ओर कोस्टल एरिया से बढ़ते हैं, यहाँ पे समुद्र का एरिया है, कलकत्ता वगैरह का एरिया आप देख सकते हैं भुवने, तो यहाँ पे amount of rainfall too much high. North east में amount of rainfall too much high, planet का सबसे वेटेस्ट प्लेस नॉर्थ ईस्ट में मेघालय में मौसिनराम है, आपको पता है बच्चे, ठीक है। तो जैसे जैसे हम लोग कोस्टल एरिया से इंटीरियर एरिया की ओर बढ़ते हैं, अमाउंट ऑफ रेनफॉल कम होता जाता है। जैसे जैसे अमाउंट ऑफ रेनफॉल कम होता है, ड्राइनेस बढ़ता जाता है। तो आमतौर पे भाबर रीजन में बड़े-बड़े पत्थर होते हैं, तो ड्राइनेस जहाँ पे ज़्यादा है, अमाउंट ऑफ रेनफॉल जहाँ पे कम है, वहाँ पे भाबर ज़्यादा चौड़ा दिखता है। तो वेस्टर्न पार्ट में चूंकि बारिश की मात्रा कम होती जाती है पंजाब हरियाणा में, तो वहाँ पे भाबर का बेल्ट चौड़ा ज़्यादा है, है ना, और वहाँ पे तराई का बेल्ट क्या है, नैरो है। लेकिन ईस्टर्न पार्ट में, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में जहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे ड्राइनेस कम होगा, और ड्राइनेस कम होने के कारण भाबर का एक्सटेंशन नॉर्थ ईस्ट में, ईस्ट में कम और तराई का ज़्यादा है। जस्ट यहाँ पे ऑपोजिट चीज़ें हैं, मैं फिर से बोल रहा हूँ, वेस्टर्न वाले पार्ट में भाबर हमें ज़्यादा ब्रॉडर दिखता है, तराई हमें कम ब्रॉडर दिखता है। ईस्टर्न वाले पार्ट में जस्ट इसका रिवर्स है, ईस्टर्न वाले पार्ट में असम की बात करें, पश्चिम बंगाल की बात करें, ईस्टर्न यूपी के नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट की बात करें, और भी नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स की बात करें, जहां पे भाबर का एक्सटेंशन कम दिखता है और तराई का एक्सटेंशन हमें ज़्यादा दिखता है। भाबर वहां पे ज़्यादा डेवलप होगा जहां पे अमाउंट ऑफ रेनफॉल कम है, और तराई वहां पे ज़्यादा डेवलप होगा जहां पे अमाउंट ऑफ रेनफॉल बहुत ज़्यादा दिखता है। स्लाइड में तराई के अगले डिस्कशन की ओर देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है it is characterized by the re-emergence of underground streams of the Bhabar belt. The re-emerged water transforms large areas along the rivers into badly drained marshy lands once covered with dense forest. Most of the Tarai land, especially in Punjab, UP, Uttarakhand, has been reclaimed and turned into agricultural land over a period of time. और इसी तराई को हम लोग वेस्ट बंगाल के नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट में कूच बिहार, अलीपुरद्वार, दार्जिलिंग जिले में क्या कहते हैं, दुआर कहते हैं। और दुआर को देखिए बच्चे, दुआर अंडुलेटिंग है, उसमें आपको उबड़ खाबड़ लैंड थोड़ा सा दिखता है। और यही दुआर world famous for tea plantation है। और टी प्लांटेशन की सबसे बड़ी शर्त क्या होती है कि उसके रूट में कभी भी वाटर लॉगिंग नहीं होना चाहिए। और इसी अंडुलेटिंग नेचर के कारण, थोड़ा सा स्लोपी नेचर के कारण तराई रीजन में पानी टी प्लांटेशन में नहीं टिक पाता, इसलिए ये एरिया वर्ल्ड फेमस किस चीज़ के लिए है, टी प्लांटेशन के लिए हमें दिखता है। आगे देखें, the larger part Of the northern plain is formed of older alluvial. Older alluvial क्या होता है कि एलुवियल का जो पुराना वाला भाग है, जो पहले डिपॉजिट होके बना है, उसे क्या बोल देंगे, ओल्डर। और जो हाल फिलहाल के दिनों में या हर साल वो रिवर फ्लड के द्वारा या रिवर के वाटर के द्वारा जो बनता रहता है, जिसका बनने का प्रोसेस अभी भी चल रहा है, या उसकी जो फर्टिलिटी है, उसका जो फॉर्मेशन है, वो हर साल रिवर वाटर के द्वारा या फ्लड के द्वारा रिन्यू होता रहता है, हम उसे ही क्या कहते हैं, खादर। They lie above the flood plains of the rivers and present a terrace like feature. Terrace like feature का मतलब क्या होता है, जैसा कि हमने उस इमेज में बताया कि वो थोड़ा सा आपको ऊपर की ओर दिखेगा, और जैसे जैसे हम लोग बांगर वाले एरिया से खादर वाले एरिया की ओर आते हैं तो थोड़ा सा स्लोप क्या होता जाता है, कम होता जाता है। तो भांगर थोड़े से ऊपर वाले एरिया में, थोड़े से हाईलैंड में दिखता है, और खादर थोड़े से लोअर वाले एरिया में दिखता है। This part is known as Bhangar. अब भांगर के फीचर को देखें यहाँ पे, it is the older alluvial along the river beds forming terraces higher than the floodplain, dark in color, rich in humus content and productive. This soil is clayey in composition, has lime modules like कंकड़। यहाँ पे कहने का मतलब लाइम मॉड्यूल्स कंकड़। आप कहने का मतलब क्या है कि चूंकि ये ड्राई एरिया होता है, यहाँ पे पानी की कमी होती है, जो भी पानी होता है वो इवापोरेट हो जाता है, और इवापोरेशन के कारण इसी में जो सॉइल के निचले वाले लेयर्स में हमें कंकड़ मिलता है, जो चूना का जनरली डेपोजिशन होता है, हम उसे क्या बोलते हैं, कंकड़ कहते हैं। और जनरली ये माना जाता है कि भांगर का एरिया उतना ज़्यादा फर्टाइल नहीं होता है एज कंपेयर टू खादर। अगर खादर के फीचर को देखें तो खादर के फीचर में लिखा हुआ है composed of newer alluvial and forms the flood plains along the river banks, light in colour, Bhangar dark in colour था, sandy in texture and more porous, found near the river beds. A new layer of alluvial is deposited by river flood almost every year. This makes them the most fertile soil of Gangas. अब देखिए बच्चे, यहाँ पे सवाल आ सकता है कि खादर और बांगर में क्या फर्क है। तो बांगर ओल्ड एलुवियल होता है, खादर न्यू एलुवियल होता है, पहली बात। दूसरी बात, बांगर लेस फर्टाइल होता है, खादर मोर फर्टाइल होता है। तीसरा फीचर, बांगर थोड़ा से ऊंचे वाले एरिया में, थोड़े से अपलैंड में ज़्यादा पाया जाता है, और खादर की बात करें ये लोलैंड में ज़्यादा पाया जाता है। बांगर में हम लोग उन प्रकार के फसलों की खेती ज़्यादा करते हैं जिसके रूट में वाटर लॉगिंग ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और खादर में हम लोग उस प्रकार के फसलों की खेती ज़्यादा करते हैं जिसके रूट में वाटर लॉगिंग ज़्यादा होना चाहिए। अगर जूट की बात करें, पैडी की बात करें, जो नॉर्थ, नॉर्दर्न बंगाल में आपको बहुत ज़्यादा होता हुआ दिखता होगा, तो वो खादर वाले एरिया में ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पे वाटर लॉगिंग कंडीशन चाहिए। नॉन पोरस नेचर के कारण खादर में पानी ज़्यादा टिकता है और बांगर में पानी ज़्यादा नहीं टिकता। तो इस डिस्कशन में बच्चे हमने ग्रेट इंडियन प्लेन्स के बारे में, नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में डिटेल में बताया है, रिवर्स के द्वारा कैसा फॉर्मेशन हो रहा है उसको रखा, उसके कौन-कौन से फीचर्स हैं और नॉर्थ टू साउथ हम लोग नॉर्दर्न प्लेन्स को कितने माइनर रिलीफ फीचर्स में कैटेगराइज करते हैं, लाइक भाबर, तराई, भांगर और खादर। तो इस डिस्कशन में इतनी ही बात है। आई होप इस डिस्कशन से नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में आपकी एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग बन पाई होगी या बनी होगी। फिर भी अगर किसी प्रकार का डाउट, किसी प्रकार का प्रॉब्लम, क्वेश्चन अगर आपको पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन को रखें, मैं वहाँ पे सभी क्वेश्चंस के आंसर करने की कोशिश करूंगा। अगले वीडियो में हम लोग पेनिनसुलर प्लेटू के फिजियोग्राफिक डिवीजन को हम इन डिटेल में करेंगे। So thank you so much all for watching video.